किसी भी व्यक्ति की मृत्यु के बाद उसके मृत शरीर का शीघ्र अतिशीघ्र अंतिम संस्कार कर दिया जाता है ताकि शरीर सड़ने की प्रक्रिया प्रारंभ न हो और बदबू न आए। पुरानी कुछ सभ्यताओं में शव को संरक्षित करके मम्मी बना दी जाती थी ताकि शव सदियों तक खराब न हो। लेकिन क्या यह संभव है कि बिना संरक्षित किए कोई शव सदियों तक वैसा ही तरोताज़ा बना रहे? विज्ञान के नज़रिए से तो ऐसा संभव नहीं है, लेकिन इस संसार में बहुत सी ऐसी घटनाएं हैं जहां विज्ञान के तर्क फेल हो जाते हैं। तो आइए आज मैं आपको लेकर के चलता हूं भारत के goa राज्य की राजधानी पंजिम से लगभग 10 किलोमीटर की दूरी पर एक चर्च में, जिसका नाम है basilica of bom jesus. जिस जगह पर यह चर्च है उस जगह का नाम है बेगिनीनम। इस जगह को old goa भी कहते हैं और इस चर्च को old goa church. ये चर्च 15 मई 1605 में बनकर तैयार हुआ था। आप यह जानकर आश्चर्यचकित रह जाएंगे कि इस चर्च में रखे सेंट फ्रांसिस जेवियर्स के मृत शरीर को लगभग 460 वर्षों से भी ज़्यादा हो चुके हैं और यह बिना किसी लेप या मसाले के आज भी एकदम तरोताज़ा है। जी हाँ, यह बिल्कुल सच है कि old goa के basilica of बॉम जीसस में रखा हुआ सेंट फ्रांसिस जेवियर्स का मृत शरीर आज भी सामान्य अवस्था में रखा है। विज्ञान की इतनी प्रगति के बाद भी इस रहस्य का पता लगाने में वैज्ञानिक असफल रहे हैं। संत का शरीर यथायथ रहना आधुनिक विज्ञान के लिए चुनौती से कम नहीं है। आखिर कौन थे सेंट फ्रांसिस जेवियर्स? आइए जानते हैं। संत का जन्म स्पेन के एक राजघराने में हुआ था और उनका वास्तविक नाम फ्रांसिस्को दि जेवियर्स जासूस था। सेंट फ्रांसिस जेवियर्स संत से पहले सिपाही थे। वह इग्नाटियस लोयोला के स्टूडेंट थे। इग्नाटियस ने सोसाइटी ऑफ जीसस नाम की धार्मिक संस्था शुरू की थी। पुर्तगाल के राजा जॉन थर्ड और उस वक्त के पॉप ने जेसुइट मिशनरी बनाकर फ्रांसिस जेवियर्स को धर्म के प्रचार के लिए भारत भेजा था। उन्होंने भारत समेत चीन, जापान के कई लोगों को ईसाई धर्म की दीक्षा दी। catholic संप्रदाय के लोग सेंट फ्रांसिस जेवियर्स का नाम आदर और सम्मान के साथ लेते हैं। सेंट फ्रांसिस जेवियर्स अलौकिक चमत्कारी शक्तियों के कारण विख्यात हो गए। उनकी मृत्यु चीन की एक समुद्री यात्रा के दौरान हुई थी। goa की राजधानी पंजिम से लगभग 10 किलोमीटर दूर old goa है। इसी को केंद्र बनाकर उन्होंने कई देशों की यात्रा की और catholic धर्म का प्रचार किया।
प्रचार के दौरान ही संत की मृत्यु 3 दिसंबर 1552 को एक समुद्री यात्रा के दौरान चीन के सांकियान द्वीप में हो गई थी। ऐसा कहा जाता है कि जेवियर्स ने मृत्यु से पहले शिष्यों को उनका शव goa में दफनाने को कहा था, जिसके बाद फ्रांसिस जेवियर्स की इच्छा के मुताबिक उनका पार्थिव शरीर goa में दफनाया गया। लेकिन कुछ सालों बाद रोम से आए संतों के डेलीगेशन ने उनके शव को कब्र से निकालकर फ्रांसिस जेवियर्स चर्च में दोबारा दफनाया। ऐसा कहा जाता है कि कुल 3 बार उनके शव को दफनाया गया, पर हर बार संत का शरीर उसी ताज़ा अवस्था में था जैसा उन्हें पहले दफनाया गया था। संत की बॉडी को लेकर यह कहानी भी प्रचलित है कि मृत्यु से पहले उन्होंने अपना हाथ दिव्य शक्तियों के जरिए शरीर से अलग किया था। यह हाथ उन्होंने अपनी पहचान के तौर पर रोम से आने वाले संतों के डेलीगेशन के लिए रखा था। इसके साथ उन्होंने एक चिट्ठी भी शिष्यों को दी थी। आज भी यह अलग हुआ हाथ चर्च में ही मौजूद है। ऐसी कहानी भी प्रचलित है कि एक महिला ने सेंट फ्रांसिस जेवियर्स की डेड बॉडी के पैरों पर एक सुई चुभोई तो उसमें से खून निकला। यह खून भी तब निकला जब उनकी बॉडी को सूखे सैकड़ों साल हो गए थे। सेंट फ्रांसिस जेवियर्स की डेड बॉडी आज भी basilica of Bom Jesus church में रखी हुई है। goa के जर्नलिस्ट फ्रेडी अल्मेडा के मुताबिक हर 10 साल में यह बॉडी दर्शन के लिए रखी जाती है। 2014 में आखिरी बार इस बॉडी को दर्शन के लिए निकाला गया था। बॉडी को कांच के एक ताबूत में रखा गया है। आज भी यह बॉडी सड़ी नहीं है। क्रिसमस के मौके पर हर साल हजारों पर्यटक देश और विदेश से इस चर्च में आते हैं। goa के खूबसूरत basilica of Bom Jesus church में घूमने के लिए आप सप्ताह में किसी भी दिन आ सकते हैं। यहाँ कोई एंट्री फीस नहीं होती। चर्च सोमवार से सुबह 9 से शाम 6:30 बजे तक खुला रहता है। इस चर्च में एक आर्ट गैलरी भी है। यहाँ आने वाले पर्यटक इसके अलावा आसपास के नज़दीकी जगहों पर घूमने के लिए आ जा सकते हैं। चर्च के नज़दीकी आपको हर बजट के होटल भी मिल जाएंगे। आप अगर घूमने का प्लान कर रहे हैं तो आपकी लिस्ट में basilica of Bom Jesus church, जो कि old goa में है, यह ज़रूर होना चाहिए। Old goa church विजिट करने के बाद मुझे मेरी यात्रा लेकर के गई दूध सागर वाटरफॉल की तरफ, जिसका वीडियो आप नेक्स्ट एपिसोड में देख सकते हैं। तब तक के लिए आप बने रहिए आपके अपने दोस्त Gagan Pareek के साथ। Okay, tata, bye bye.